हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं मिस्टर खान और आप देख रहे हैं digital Bihar YouTube channel. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं zip और RAR file के बारे में। जैसे कि दोस्तों काफी लोगों का पूछना था कि zip और RAR file का मतलब क्या होता है और इसमें डिफरेंस क्या है। जैसे कि दोस्तों अगर आप कंप्यूटर यूजर हैं, आप कंप्यूटर के एक्सपर्ट हैं या कंप्यूटर आप यूज करते हैं या आप कंप्यूटर के स्टूडेंट हैं, तो आपने ये दोनों फाइलों को जरूर देखा होगा। जैसे ही हम इंटरनेट से कोई चीजें डाउनलोड करते हैं या फिर किसी भी मेल से हम कोई चीजें डाउनलोड करते हैं, फॉर एग्जाम्पल कोई फाइल है, कोई सॉफ्टवेयर है, तो वह ज्यादातर हमें zip या RAR file में यानी RAR file में मिलता है। उसे हम एक्सट्रैक्ट here कैसे करेंगे, उसमें से हम सॉफ्टवेयर कैसे निकालते हैं और ये zip फाइल और RAR file कैसा होता है और इसकी बेनिफिट्स क्या होते हैं और क्यों ये हमें रखना चाहिए, क्यों इसके अंदर हम अपने फाइल को रख सकते हैं, ये सारी चीजें अगर जानना चाहते हैं तो बने रहिए इस वीडियो में और लास्ट तक देखिए इस वीडियो को। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर अभी तक आपने digital Bihar YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दे। इससे क्या होगा, जो भी वीडियो हम डालेंगे उसकी नोटिफिकेशन आपके मेल आईडी तक मिलती रहेगी। तो दोस्तों लेट नहीं करते हुए अपने टास्क की तरफ चलते हैं। तो मैं आपको सॉफ्टवेयर से रूबरू कराता हूं। देखेंगे दोस्तों ये वाला जो सॉफ्टवेयर है ये है RAR file का सॉफ्टवेयर, यानी अगर इसे आप इंस्टॉल करते हैं अपने कंप्यूटर के अंदर तो आप RAR file को रीड भी कर सकते हैं और किसी भी नॉर्मल फाइल को RAR file में कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे करेंगे, कैसे रीड करेंगे, ये सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। फिर दूसरी सॉफ्टवेयर हमारे पास है यहाँ पे zip फाइल। अगर zip फाइल को इंस्टॉल करके रखें अपने सिस्टम के अंदर, वो आप कोई भी zip फाइल को रीड कर सकते हैं और साथ ही साथ किसी भी फोल्डर को zip फाइल भी बना सकते हैं। ये दोनों ही सॉफ्टवेयर का लिंक मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप सिंपल वे में फ्री ऑफ कॉस्ट इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम पता कर लेते हैं कैसे हमें पता चलेगा कि कौन zip फाइल है और कौन RAR file है। तो हम बैक चलते हैं और बैक आने के बाद डिस्प्ले पे हमारे पास दो फाइल है। मैं थोड़ा सा मैग्नीफायर ओपन कर लेता हूं ताकि आपको बढ़िया से दिख पाएगा। तो यहां पे आप देख सकते हैं दोस्तों zip फाइल, यहां पे जैसे कि फाइल के बाद में डॉट लगा के ZIP लिखा हुआ है, ये zip फाइल है। तो ऐसी फाइल आपको मिले जो कि डॉट के बाद ZIP लिखा हो तो वो zip फाइल होता है। अगर हम RAR की बात करें तो यहाँ पे देखेंगे कि फाइल के बाद में डॉट लगा है, उसके बाद RAR लगा है, तो ये winrar यानी RAR rar file इसको बोलते हैं हम। तो ये दोनों फाइल आपको नॉर्मल वे में पहचान सकते हैं इस तरीके से। देखने में दोनों ही सेम दिख रहा है, लेकिन आपको एक्सटेंशन है यानी डॉट के बाद में जो नाम है उस नाम से आप पता कर सकते हैं ये zip फाइल है या RAR file है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि ये zip या RAR file को कैसे हम बनाएंगे, कैसे हम zip और RAR file को क्रिएट कर पाते हैं। तो पहले हम इसे डिलीट कर देते हैं और डिलीट करने के बाद मैं आपको क्रिएट करके दिखाता हूं कि कैसे आप RAR file या zip फाइल को क्रिएट कर पाएंगे। तो फॉर एग्जांपल मेरे पास एक इमेज है, आपके पास इमेज हो, फोल्डर हो, फाइल हो, वीडियो हो, कुछ भी हो, उसका आप बना सकते हैं RAR file या zip फाइल। तो मान लीजिए मेरे पास फोटो है तो मैं इसे zip फाइल बनाना चाहता हूं, तो मैं इस पर राइट क्लिक करूंगा और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं ऐड टू आर्चिव, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ऐड टू आर्चिव क्लिक करेंगे आपके पास ये ऑप्शन ओपन हो जाता है कि आप RAR file बनाना चाह रहे हैं या zip file बनाना चाह रहे हैं। तो मैं इसे zip file बनाना चाह रहा हूं तो इस पे सिंपल क्लिक करूंगा और क्लिक करने के बाद ओके करूंगा। ओके करते ही देखेंगे कि zip file जो है ये बन गया होगा हमारा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये zip file जो है बन गया हमारा और यहाँ पे लास्ट में एक्सटेंशन आपको zip का मिल गया। अब हम बनाना चाहते हैं RAR file, तो RAR file कैसे बनाएंगे? तो यहाँ पे फिर से मैं राइट क्लिक करता हूं और फिर वहीं पे जाना ऐड टू आर्चिव पे, इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर से वही ऑप्शन आएगा, RAR file इस टाइम हमें बनाना है तो RAR पे ही क्लिक रहने देते हैं और उसके बाद यहाँ पे ओके कर देते हैं। तो यहाँ पे RAR file भी यहाँ पे बन जाएगा। यहाँ पे देखेंगे कि RAR के नाम से भी फाइल बन गया। यहाँ पे देखेंगे ये zip file है और ये है नीचे वाला RAR file. अब हम बात करते हैं दोस्तों ये zip file और RAR file क्यों बनाए और इसकी बेनिफिट क्या है। दोस्तों अगर आपने किसी भी फोल्डर किसी भी फाइल का अगर RAR file या zip file आपने बना दिया है तो उसमें सबसे पहली बात तो वायरस नहीं जाएगी। दूसरी नंबर बात कि जब आप RAR या zip file में कन्वर्ट करते हो किसी भी फोल्डर या फाइल को तो वो कंप्रेस होकर के RAR या zip file बन जाती है। इससे बेनिफिट ये होगा कि सिंपल वे में आप किसी को उसे सेंड कर सकते हो, आपका इंटरनेट का भी बचत हो जाएगा और आपकी फाइल भी जल्दी से जल्दी ट्रांसफर हो जाती है। तो ये हो जाता है हमारा बेनिफिट। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखेंगे, कभी भी आप ये दोनों फाइल को क्रिएट करें तो आपके पास ये वाली सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होना चाहिए, या तो zip आपका इंस्टॉल होना चाहिए या फिर आपको RAR install होना चाहिए। ज्यादातर आज के दौर में RAR file का यूज किया जा रहा है तो आप RAR file को ही इंस्टॉल कर ले, फ्री ऑफ कॉस्ट है और इसका लिंक मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता चल गया होगा कि RAR file क्या होता है और zip file क्या होता है और इसकी benifits क्या होते हैं। तो इसमें अगर आप कोई डेटा रखते हैं तो आपका डेटा सालों साल प्रोटेक्टेड रहता है, आपका डेटा खराब नहीं होता, वायरस अटैक नहीं करती। अब हमें देखना है कि दोस्तों मैंने तो फाइल को बना लिया है, फॉर एग्जांपल ये हमने फाइल डाउनलोड कर ली या फिर हमने बना दिया है, इसमें से सॉफ्टवेयर को बाहर कैसे लाएंगे, इसमें से फाइल को बाहर कैसे लाएंगे। तो सिंपल आपको RAR file हो या zip file हो उस पर राइट क्लिक करना है और यहाँ पे एक्सट्रैक्ट फाइल या एक्सट्रैक्ट here पे क्लिक कर देना है। मैं एक्सट्रैक्ट here पे क्लिक करता हूं तो यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे ऑल ऑल इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने इसी फाइल को बनाया था। अगर इस फाइल को मैं डिलीट कर देंगे तो ये ऑल नहीं आएगा। मैं इसे कट कर देता हूं और इस फाइल को मैं डिलीट कर देता हूं और फिर से मैं एक्सट्रैक्ट here पे क्लिक करता हूं। तो क्लिक करूंगा तो यहां पे देखेंगे कि वो फाइल निकल गया, यानी कि ये RAR file में से ये निकल गया। अगर RAR file पे क्लिक करेंगे तो वही चीजें इसके अंदर भी यहाँ पे दिखेगी। यहाँ पे देख सकते हैं कि जो अभी हमारा बाहर निकला है वही चीजें यहाँ पे भी है।
तो ये काफी बेहतरीन है। अगर आपको कोई सॉफ्टवेयर किसी को सेंड करना है या फिर कोई डेटा को आप पर्सनली रखना चाहते हो तो आप इसे रख भी सकते हैं। तो आप RAR या zip file बना के रख सकते हैं। अगर आपको जानना यह है कि RAR file और zip file के फोल्डर को और प्रोटेक्टेड कैसे बनाए, उसमें पासवर्ड वगैरह कैसे डाले, तो आप हमें एक कमेंट करें, हम उसकी वीडियो जरूर बना के आपके साथ शेयर करेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपको पता चल गया होगा कि RAR file क्या होता है और zip file क्या होता है और इसकी यूज क्या है और इसकी बेनिफिट्स क्या है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करके जाना, बिना लाइक किए मत जाना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching दोस्तों, have a nice day.